वालेकुम स्टूडेंट, मैं हूं syedkhial और आप देख रहे हैं SKmathematics book जिसको मैं फॉलो कर रहा हूं, Thomas Finney calculus ninth edition exercise 1.4 finding limit algebraically. Question number 17 A part है हमारे पास, limit x approaches to minus two positive side x plus three dot यानी multiply x plus two absolute divide by x plus two. अब आपने इधर ध्यान रखना है जो हमारे पास इधर पॉजिटिव साइड से है, पॉजिटिव साइड है। अगर माइनस टू को मैं पुट कर लूँ अंडर रूट में यानी एब्सोल्यूट में, अगर मैं माइनस टू की भी पुट करूँ तो हमारे पास क्या आ जाएगा, इधर पॉजिटिव साइड है, लेकिन ये हमारे पास असल में एक ये इस तरह भी हम लिख सकते हैं माइनस टू इस तरह, इस तरह भी हम लिख सकते हैं। तो हमारे पास ये क्या आ जाएगा, एक्स प्लस टू हो जाएगा, यानी पॉजिटिव जो नेगेटिव है उसको एब्सोल्यूट पॉजिटिव करता है, तो positive x plus two positive two divide cancel each other, तो एक्स प्लस थ्री आ जाएगा। तो आपने डायरेक्ट पुट करना है माइनस टू प्लस थ्री, तो हमारे पास वन आ जाएगा। अब क्वेश्चन नंबर इसका 17 के बी पार्ट में आपने ध्यान करना है limit x approaches to minus two minus side. अब इसको आप इस तरह लिख सकते हैं या इसको भी आप माइनस टू को ऐसे लिख सकते हैं। असल में हमारे पास जो ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन और लीस्ट इंटीजर फंक्शन उस तरह है, यानी अगर हमारे पास 2.5 का हम लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, 2 आ जाएगा। मिसाल के तौर पर अगर माइनस पॉइंट थ्री का हम लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस वन। यानी आपने उससे छोटा लिखना है, इससे भी, इससे, इससे भी छोटा लिखना है, आपने छोटा लिखना है। तो हमारे पास इधर माइनस टू है, सॉरी इधर माइनस टू है, तो माइनस टू एंड टू ये हमारे पास सारा माइनस हो जाएगा, यानी माइनस टू है तो माइनस साइड है तो माइनस हो जाएगा, डिवाइड बाई डिवाइड तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वन माइनस वन रहेगा, तो x plus three minus one, तो माइनस वन इसके मल्टीप्लाई करें तो माइनस टू प्लस थ्री तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, तो वन इंटू माइनस वन तो हमारे पास क्वेश्चन आंसर जो है वह माइनस वन रह जाएगा। क्वेश्चन एटीन, एटीन जो हमारे पास सेम क्वेश्चन है उस पर आप प्रैक्टिस कर ले, अगर नहीं होता तो कमेंट कर ले, वो भी मैं सॉल्व कर लूँगा। आप क्वेश्चन नंबर 19 में देखते हैं, लिमिट थीटा अप्रोच टू या थीटा गोज टू 3 प्लस। अब आपने 3 प्लस यानी हमारे पास 3 प्लस में है, आपने ऐसे लिखना है, इसको हम डायरेक्ट 3 लिख सकते हैं, तो थ्री और थ्री हमारे पास वन आ जाएगा। ये ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन। अब इसका नेगेटिव साइड दूसरा माइनस है, तो हम माइनस थ्री या टू पॉइंट माइनस में है तो टू पॉइंट लेस दें तो आपने उसे एक कम लिखना है। तो हमारे पास थ्री है तो टू आ जाएगा, टू और थ्री आ जाएगा। सेम क्वेश्चन आपने इधर limit t is equal to four plus, तो फोर माइनस फोर की जगह आपने डायरेक्ट फोर लिखना है तो फोर माइनस फोर जीरो हो जाएगा। अब जो बी पार्ट है उसमें माइनस है तो फोर में से आपने एक कम लिखना है, थ्री लिखना है तो फोर माइनस थ्री वन हो जाएगा। ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी तक था।